सरकारी मदद की आस में बैठी रही मासूम पीडिता, तेरा दिन बाद पहुंची सहायता उज्जैन में दरिंद्गी का शिकार हुई 12 वर्षिय बच्ची की कहानी आज भी हर किसी के रोंगटे खड़े कर देती है मामला सामने आने के बाद पीडिता को कई तरह की मदद के वादे किये गए लेकिन उसके पास आर्थिक मदद पहुँचने में 13 दिन का समय लग गया राशी पहुचने में लग गए 13 दिन सकना जिला मुख्यालय से जैत्वारा थाना इलाके के महस 25 किलोमिटर के फासले पर स्थित उस गाव तक 50 हजार की आर्थिक मदद पहुचने में पूरे 13 दिन लग गए जिस गाव में उजजैन की दरिंदगी की शिकार 13 साल की छात्रा का घर है बैंक में खोला गया जवाइंट एकाउंट बुधवार को ही पीडिता और उसके दादा के नाम एक जवाइंट एकाउंट इंडियन बैंक की जैत्वारा ब्राच में खोला गया बैंक खाता खुलने के बाद प्रतिकर की राशी एकाउंट में ट्रांस्फर की जाएगी जिलाबाल कल्यान उजजैन की सिफारिश पर प्रतिकर राशी प्रस्तावित की गई है लेकिन बैंक एकाउंट नहीं होने के कारण प्रतिकर राशी की प्रक्रिया बीच में थी जानकारों के मुताबिक प्रतिकर की राशी का निर्धारन केस की स्थिती के आधार पर किया जाता है उज्जैन पुलिस ने की मदद दरिंगी की शिकार पीडिता और उसके परिजनों को ततकाल आर्थिक सहायता पहुचाने के मामले में उज्जैन के पुलिस अधिक्षक और महाकाल थाने के टी आई की भूमिका सराहनिय है तीन लाख नौ हजार रुपए की सहायता राशी दिलाई थी